हेलो गाइस तो पिछले वीडियो के अंदर हमने देखा था कि किस तरह से हम कैटेगरी को डुप्लीकेट होने से रोक सकते हैं। तो आज के वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि वही फॉर्म का यूज़ करेंगे और वही फॉर्म को हम AJAX के थ्रू इंसर्ट करेंगे। तो किस तरह से कर सकते हैं तो आइए चलो देखते हैं। और जो जिन लोगों ने अभी कैटेगरी का पुराना वीडियो हमारा नहीं देखा है, पिछला वीडियो तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं लिंक यहाँ पे छोड़ रहा हूँ तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। ओके तो AJAX हम जब भी भी इम्प्लीमेंट करेंगे तभी हमें jQuery की एक लाइब्रेरी की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले मैं jQuery की लाइब्रेरी यहाँ पे ले लेता हूँ। गूगल ओपन कर लेते हैं और गूगल के अंदर हम लिखेंगे jQuery CDN link right तो ऐसा लिखते हैं तो हमें jQuery का एक CDN link मिल जाएगा। तो CDN JS का हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे जो पहला वाला jQuery का लिंक है हम उसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम उसको पेस्ट कर देंगे बॉटम के अंदर। तो स्क्रिप्ट करके मैंने यहाँ पे लिख लिया है। यहाँ पे हम लिखेंगे एस आर सी यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया और और हम यहाँ पे लिखेंगे स्क्रिप्ट। हमें क्या करना है, फॉर्म है वो जो भी है AJAX के थ्रू सबमिट करना है, राइट। तो जब भी आप AJAX का यूज़ करते हो तब आपको फॉर्म टैग की ज़रूरत नहीं रहती, राइट। तो हम फॉर्म टैग ये यहाँ पे हमने लिखा है उसका हम डुप्लीकेट बना लेते हैं। पेज है, हम दूसरा सेव एज कर लेते हैं file two dot P H P और ये फाइल को बैकअप के तौर पे रखते हैं file one dash backup dot P H P. Okay, काम करते हैं, हम नया ही एग्जाम्पल बना लेते हैं। तो इसको डिलीट कर दो, सभी एग्जाम्पल को क्लोज करते हैं, हमारी फाइल के अंदर हम चले जाते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे कॉपी बना लिया है। यहाँ पे हम लिखते हैं category dash Ajax dash insert, right. तो ये मैंने नेम लिख दिया है और यही फाइल को हम ओपन कर लेते हैं हमारे सबलाइम एडिटर में। फाइल ओपन फोल्डर। ओके, तो यहाँ पे जो फाइल वन है हमारा आ गया है। तो यहाँ पे हम स्क्रिप्ट का लिंक वापस से रख देंगे। स्क्रिप्ट के अंदर हम एस आर सी लिखेंगे। फोल्डर का व्यू हम क्लोज कर देते हैं।
ओके चलो कोई बात नहीं तो हम यहाँ पे jQuery को इंक्लूड कर लेते हैं। तो हमारी इंक्लूड हो गई jQuery। उसके बाद हम क्या करेंगे कि AJAX के अंदर हमें फॉर्म की ज़रूरत नहीं रहती तो हम फॉर्म टैग यहाँ से निकाल देंगे। चलो फॉर्म टैग हमने यहाँ पे निकाल दिया है। हमें जो भी रिक्वायरमेंट होगी AJAX के अंदर तो एक हमें मैसेज जो भी रिकॉर्ड वगैरह इंसर्ट हो जाए तो उसका मैसेज डिस्प्ले करना है। तो एक पर्टिकुलर हम एरिया डिफाइन करते हैं तो यहाँ पे डीआईवी के अंदर हम मैसेज करके एक एरिया हम बना देते हैं राइट तो यहाँ पे जो भी हमारा रिकॉर्ड इंसर्टेड या फिर कोई डुप्लीकेशन वगैरह जो आया तो हम यहाँ पे वो मैसेज दिखाएँगे राइट तो एक एरिया मेरा डिफाइन हो गया है यहाँ पे। और हम जो एग्जीक्यूट करना है वो किस पे करना है तो हम यहाँ पे बटन टाइप इक्वल टू हम दे देते हैं बटन और इसको हमने नाम तो ऑलरेडी दे ही दिया है नेम राइट तो उसके ऊपर ही हम कोड लिखते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे डॉक्यूमेंट डॉट रेडी फ़ंक्शन और यहाँ पे हम लिखते हैं डॉलर डॉलर के अंदर हम लिखते हैं इनपुट राइट और इनपुट के अंदर हम नेम इक्वल्स टू रखेंगे यहाँ पे ऐड कि जब भी ऐड बटन क्लिक होगा तब एग्जीक्यूट होगा। फ़ंक्शन राइट तो ऐड बटन भी हमने लिख लिया है कि जब भी हम ऐड बटन पे क्लिक करेंगे तब एग्जीक्यूट होगा। उसके बाद हम क्या करते हैं, चलो यहाँ पे कैटेगरी का नेम हमने लिखा है तो उसको हम सबसे पहले लेंगे। यहाँ पे फिर हम लिखेंगे वेर और कैटेगरी नेम इक्वल्स टू हम लिखेंगे यहाँ पे डॉलर के अंदर इनपुट नेम इक्वल टू क्या है यहाँ पे नेम कैटेगरी नेम ओके तो यहाँ पे हम लिखेंगे name equals to category name right तो उसको हम लिखेंगे यहाँ पे वेल that means के उसकी हम वैल्यू लेंगे यहाँ पे। चलो ऐसा करते हो तो आपको कैटेगरी का नेम आपको मिल जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है AJAX का कोड लिखना है तो हम यहाँ पे कुछ इस तरह से लिखेंगे डॉलर डॉट कोड को रैप एरिया रिमूव कर देते हैं। ओके डॉलर डॉट पोस्ट हमें पोस्ट मेथड से ही डेटा सेंड करना है तो हमें यहाँ पे लिख दिया डॉलर डॉट पोस्ट हमें कहाँ पे डेटा सेंड करना है तो देखो हमारी ये फ़ाइल है file one dash D B dot P H P right और यहाँ पे हमने एक लिखा है कि ऐड करके जो पैरामीटर हमें आए तभी कोड अंदर जाएगा राइट तो उसके लिए हम यहाँ पे कुछ ऐड करेंगे file one dash D B यहाँ पे हम डेटा सेट करेंगे, यहाँ पे डेटा पास करना है। उसके बाद कोमा करके हम लिखेंगे यहाँ पे कौन कौन से फील्ड पास करने हैं, तो हमने लिख दिया कैटेगरी नेम, ये हमारा वेरिएबल होगा और यहाँ पे हम जो लिखेंगे वो वैल्यू होगी, तो उसका नाम भी कैटेगरी नेम है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कैटेगरी नेम। और एक ऐड बटन को रखना है तो हमने यहाँ पे लिख दिया ऐड और उसकी वैल्यू हम दे देते हैं अभी स्टैटिकली वन। उसके बाद हम डन यहाँ पे लिखेंगे AJAX का कोड जब भी एग्जीक्यूट हो जाए तब हमें क्या करना है, डन के अंदर हम लिखेंगे एक फंक्शन, राइट, डॉट डन करके हमने फंक्शन लिख लिया। और हमें क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे हम लिखेंगे जब भी वहाँ पे रिकॉर्ड एग्जीक्यूट हो जाए तब हमें कोई रिजल्ट मिलना चाहिए, तो हम यहाँ पे दे देते हैं रिजल्ट का एक वेरिएबल, वो जो भी रिजल्ट आए वो हमें यहाँ पे दिखाना है। तो हमारा जो एरिया अभी बना है मैसेज का वहाँ पे हमें डिस्प्ले करना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे डॉलर, डॉलर के अंदर हैश करके लिखेंगे message dot H T M L, उसके अंदर हम लिखेंगे रिजल्ट, राइट। तो इस तरह से हमने लिख दिया है। ओके, और आगे हमें क्या करना है, चलो ये अभी हो गया, तो हमारा कोड हम चेक कर लेते हैं कि प्रॉपरली वर्क कर रहा है या फिर किस तरह से है। देखो यहाँ पे कैटेगरी मैसेज आ गया, उसके बाद हमने डाई लिख दिया है। यहाँ पे भी हम डाई लिखेंगे कि कैटेगरी इंसर्ट हो जाए, यहाँ पे फ्लो रुक जाना चाहिए और नहीं इंसर्ट हो तो भी यहाँ पे मैसेज आके रुक जाना चाहिए, राइट। तो अभी हम फाइल को रन करते हैं, ये हमारा AJAX इंसर्ट का पेज आ गया। फाइल वन हमने ओपन कर लिया है। देखो हमारे पास यहाँ पे इस तरह के कोई टेबल है, राइट। ये रिकॉर्ड हम डिलीट कर लेते हैं। चलो हम और एक कैटेगरी यहाँ पे हम डालेंगे, कार लिखा था तो मैंने यहाँ पे लिख दिया ऐसी। हम ऐड बटन पे क्लिक करेंगे, उससे पहले हम क्या करेंगे, नेटवर्क पैनल को आप क्लिक कर लो ताकि आपको पता चले कि आपका AJAX का डेटा किस तरह से जा रहा है। नेटवर्क पैनल को मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया और यहाँ पे हम रखते हैं फेच एक्स एच आर पे। तो जब भी आपका जो डेटा पास होगा तो देखो यहाँ पे आपका जो डेटा है फाइल वन डीबी पे जा रहा है, पर अभी उसको क्या हो रहा है, एरर आ रहा है। क्यों एरर आ रहा है? तो कि उसको कनेक्शन नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है? तो कि हम पहले डेटा क्या करते थे, तो कि पहले हम डेटा है वो यहाँ पे फाइल इंक्लूड करके फाइल वन डीबी को एग्जीक्यूट कर रहे थे। तो अभी फ्लो क्या हो गया कि ये पर्टिकुलर फाइल रेंडरिंग मतलब कि यहाँ पे से एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है, हम डायरेक्टली फाइल वन डीबी पे डेटा है वो सेंड कर रहे हैं। तो हमें क्या करना होगा, एक कनेक्शन की फाइल वहाँ पे भी लगानी होगी। तो यहाँ से हटा देते हैं और फाइल वन जो डीबी है यहाँ पे हम वो फाइल लगा देते हैं कुछ इस तरह से।
और यहाँ पे हम कनेक्शन का एक ही फाइल रखेंगे तो कि हमारा कनेक्शन का फाइल रह गया। कि वापस से इसको रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पे दे देते हैं एस सी, राइट। तो मैसेज आ गया कैटेगरी इंसर्टेड, राइट। तो देखो यहाँ पे फाइल वन डी बी हमारा गया और यहाँ पे हमने आ, लिखा है कैटेगरी नेम और यहाँ पे लिख दिया ऐड। प्रीव्यू के अंदर हमें जो मैसेज आ रहा है वो दिखा रहा है कैटेगरी इंसर्टेड। इसको हम रिफ्रेश करके यहाँ पे देखेंगे तो देखो यहाँ पे दूसरा डेटा आ गया है। तो इस तरह से आप जो भी है वो AJAX के थ्रू डेटा को आप सेंड कर सकते हैं। है, दूसरी भी हम कैटेगरी इंसर्ट करते हैं इसके अंदर। फ्रिज यहाँ पे मैंने लिख दिया है ऐड, तो कैटेगरी इंसर्टेड आ गया है। और एक बार इंसर्ट हो जाने के बाद इस फील्ड को हमें ब्लैंक कर देना है, क्योंकि AJAX से जब भी सबमिट होता है तब आपका पेज रिलोड नहीं होता, राइट। तो आपको फॉर्म को डेटा को क्लीन करना पड़ता है। तो हम यहाँ पे सेट करेंगे, वहाँ पे जब भी मैसेज हम सक्सेस का इस तरह से मैसेज मिल जाए तब हमें वो डेटा को ब्लैंक करना है। तो हम यहाँ पे रखेंगे if result equal equal category inserted. तो हमें क्या करना है, अगर हमें सक्सेस का मैसेज आए तभी हमें यहाँ पे फील्ड को ब्लैंक करना है, राइट। तो यही इनपुट वाला हम कोड ले लेते हैं। यहाँ पे मैंने सेट किया इनपुट नेम और वैल्यू का हमने कर दिया ब्लैंक, राइट। तो फिर से हम रिफ्रेश कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैं दूसरी एक कैटेगरी कार की डालता हूँ वापस, तो कैटेगरी ऑलरेडी एग्जिस्ट आया। और मान लो कि यहाँ पे दूसरी कोई कैटेगरी हम रखते हैं लाइक प्लेन, इसको हम ऐड करते हैं। देखो कैटेगरी इंसर्टेड आ गया और हमारा रिकॉर्ड भी ब्लैंक हो गया, राइट। तो इस तरह से आप AJAX का यूज़ कर सकते हैं फॉर्म सबमिशन के तौर पे। ओके, तो आज के वीडियो के लिए हम यहीं तक रखते हैं। जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को ऑन करें, क्योंकि और इंटरेस्टिंग जो भी वीडियो है वो आपको इस तरह से अपडेट मिलते रहे। So thank you.